हेलो दोस्तों, इस चैनल में आपका स्वागत है। मैं मित कुमार और आज हम लोग का टॉपिक खिलजी वंश है। आज हम लोग खिलजी वंश पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम लोग खिलजी वंश का पीरियड जान लेते हैं। खिलजी वंश का पीरियड 1290 से लेकर 1320 के बीच का था और यह गुलाम वंश के बाद दिल्ली सल्तनत का दूसरा वंश था। हम लोग जानते हैं दिल्ली सल्तनत पर पाँच वंश हुए। खिलजी वंश में जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसको पहले देखते हैं, फिर उस पर डिस्कशन करते हैं। भारत में आने से पूर्व खिलजी जाति अफगानिस्तान में हेलमंद नदी की घाटी के प्रदेश में रहती, रहते थे। यानी ये जो खिलजी लोग थे, अफगानिस्तान में एक नदी है हेलमंद, उसी के घाटी के प्रदेश में ये लोग रहते थे। खिलजी लोग तुर्क ही थे और ये लोग महमूद गजनवी, मोहम्मद गौरी के साथ भारत आए और दिल्ली के जो सुल्तान थे के समय सेना और अन्य प्रशासनिक पदों पर वह नौक-, नौकरी करने लगे और जो सल्तनतकालीन अव्यवस्था थी उसका फायदा उठाकर वह दिल्ली सल्तनत के स्वामी बन बैठे। भारत में खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी था। नेक्स्ट पॉइंट, अब यहाँ पर है हम लोग जान लिए कि खिलजी वंश का संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी था। जलालुद्दीन खिलजी का जो पीरियड था वह 1290 से लेकर बारह सौ छियानवे के बीच में था। जब यह सुल्तान बना उस समय इसकी उम्र 70 वर्ष थी। यह काफी दयालु और उदार व्यक्ति था। इसने अपना राज्याभिषेक किलोखरी के महल में करवाया, मतलब दिल्ली में ही किलोखरी थी। नेक्स्ट पॉइंट, इसने अपने दुश्मनों के विरुद्ध दुर्बल नीति अपनाई। एक ईरान के फकीर थे या ईरान के धार्मिक नेता थे, उनका नाम था सी-, सीदी मौला। सीदी मौला उस समय इनके खिलाफ काफ़ी दुष्प्रचार कर रहे थे। जब इनको यह बात पता चली तो सीदी मौला को बहुत कड़ा दंड दिए और सीदी मौला को हाथी के पैरों के तले उन्हें कुचलवा दिया। इसके समय में सबसे महत्वपूर्ण घटना अलाउद्दीन, अलाउद्दीन इन्हीं का भतीजा था, देवगिरी का आक्रमण था और देवगिरी का जो उस समय राजा था रामचंद्र गिरी था। अमीर खुसरो और हसन दहलवी जलालुद्दीन के दरबार में रहते थे। ध्यान रखिएगा, अमीर खुसरो और हसन दहलवी। इसकी हत्या यानी जलालुद्दीन खिलजी की हत्या बारह सौ छियानवे ईस्वी में इसी के भतीजे अलाउद्दीन खिलजी ने की और स्वयं सुल्तान बन गया। यानी जो अलाउद्दीन खिलजी था उसे बचपन से ही सपना देखता था दिल्ली का सुल्तान बनने के लिए, तो उसने धोखे से अपने चाचा की हत्या कर दी। अब अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी का पीरियड बारह से 1316 के बीच में था। अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली या गुरसप था। अलाउद्दीन खिलजी के पिता का नाम शिहाबुद्दीन खिलजी था, जो जलालुद्दीन खिलजी का भाई था। नेक्स्ट पॉइंट, अलाउद्दीन खिलजी के पिता का नाम शिहाबुद्दीन खिलजी था, जो जलालुद्दीन खिलजी का भाई था। इस पर हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं। जलालुद्दीन खिलजी ने अपनी पुत्री का विवाह अलाउद्दीन खिलजी से किया था, यानी वह तो उसका भतीजा भी था और दामाद भी था। सुल्तान बनने से पहले अलाउद्दीन अमीर ए तुजुक के पद पर था। काफी महत्वपूर्ण पद था दिल्ली सल्तनत में, उस पर वह आसीन था। अमीर ए तुजुक, भिलसा, चंदेरी एवं देवगिरी पर सफल अभियानों से अलाउद्दीन खिलजी को अपार धन प्राप्त हुआ। नेक्स्ट पॉइंट, दक्षिण भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुसलमान अलाउद्दीन खिलजी था एवं विजय प्राप्त की। ये दक्षिण भारत पर आक्रमण किया, इस पर हम लोग भी डिस्कशन करेंगे। दक्षिण भारत पर आक्रमण करने के पीछे इसकी मंशा थी सुंदरता के लिए विख्यात रानी पद्मिनी को प्राप्त करना और अपना पूरा भारत विजय का अभियान को पूरा करना। वो पूरे भारत का सुल्तान बनना चाहता था। अलाउद्दीन खिलजी को करा मानिकपुर में सुल्तान घोषित किया गया। करा मानिकपुर दिल्ली में है एवं राज्याभिषेक दिल्ली के महल में, यानी दिल्ली के बलबन के लाल महल में हुआ। यानी वह सुल्तान कहाँ घोषित किया गया? करा मानिकपुर। करा मानिकपुर इलाहाबाद में है और अपना जो राजाभिषेक करवाया वह दिल्ली के बलबन के लाल महल में करवाया। और सिकंदर सानी की उपाधि धारण की। वह अपने आप को दूसरा सिकंदर कहता था, सिकंदर सानी की उपाधि से अपने आप को विभूषित किया। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना को नगद वेतन देने एवं अस्थायी सेना की नींव रखी। ये पूरे भारत को जीतना चाहता था, तो इसको पता था कि इस कार्य को सेना ही कर सकते हैं और सेना को जब तक खुश नहीं रखा जाए तो ये कार्य हो नहीं सकती थी, इसलिए उन्होंने सेना को नगद वेतन और अस्थायी सेना की नींव रखी। नेक्स्ट पॉइंट, दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी, दिल्ली के शासकों में अलाउद्दीन खिलजी के पास सबसे विशाल अस्थायी सेना थी।
घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की। ये अच्छी नस्ल के घोड़े मंगवाता था तुर्क से, तुर्की से अच्छी नस्ल के घोड़े मंगवाता था, हाथी बंगाल से मंगवाता था, और घोड़ा और हाथी दूसरे राज्य में मिल नहीं जाए इसलिए उसको क्या करता था, दाग देता था। और जो सैनिक थे तो काफी संख्या में सैनिक आए अपनी सेवा देने के लिए, तो सभी का वो रोस्टर बनवाया, यानी उनका वेशभूषा हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की। तो पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा, घोड़ा दागने एवं सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रथा की शुरुआत अलाउद्दीन खिलजी ने की। अलाउद्दीन पहला सुल्तान था जिसने भूमि की पैमाइश कराकर, यानी भूमि को नापकर लगान वसूल करना आरंभ किया। और अपनी व्यवस्था को लागू करने के लिए अलाउद्दीन ने एक पृथक, एक अलग डिपार्टमेंट बनाया और डिपार्टमेंट का नाम था दीवाने मुस्तखराज। दीवाने मुस्तखराज क्या था? ये भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए नया विभाग बनवाया था। दीवाने मुस्तखराज भ्रष्टाचार को समाप्त करने के लिए एक नया डिपार्टमेंट था। नेक्स्ट पॉइंट, अलाउद्दीन ने भू राजस्व की दर को बढ़ाकर उपज का एक बटा दो भाग कर दिया। इसने खम्स, खम्स क्या था? लूट का धन, मतलब जो समय टैक्स थे, जजिया, जकात, खराज, खम्स, तो जजिया आप जान रहे हैं कि यह गैर मुसलमानों से लिया जाता था, जकात धार्मिक कर था, मुसलमानों से लिया जाता था, खराज लगान था, और खम्स क्या था? लूट का धन था। यानी इसने खम्स में सुल्तान का एक बटा चार भाग के स्थान पर तीन बटा चार भाग कर दिया। इसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तोलने वाले व्यक्ति से शरीर से मांस काट लेने का आदेश दिया। मतलब जो व्यापारी अगर जितना कम तौलेंगे उनके शरीर से उतना मांस काट लिए जाएँगे, क्योंकि इनको पता था कि अगर हम, मेरे पास विशाल सेना है, सभी सेना को हम नगद वेतन देते हैं, अगर सेना वह वेतन लेकर बाजार में जा रहे हैं, अगर उनको जो सामान है जितना वो मूल्य दे रहे हैं उतना नहीं मिलेगा तो फिर क्या करेंगे, वो विद्रोह कर देंगे। तो इस कार्य को इम्प्लीमेंट करने के लिए उन्होंने कहा कि भाई अगर कोई भी व्यापारी जो भी सामान बेचते हैं, अगर कोई एक किलो अनाज बेच रहा है तो उसको एक किलो का एक किलो देना है, अगर वह 900 ग्राम देगा तो उसके शरीर से 100 ग्राम मांस काट लिए जाएँगे। इस, इसने अपने शासनकाल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया। नेक्स्ट पॉइंट, दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलिक काफूर को भेजा।
दक्षिण भारत जीतने के पीछे इनकी मंशा यह थी कि ये तो पूरे भारत का विजेता बनना चाहता था और दूसरा सुंदरता के लिए विख्यात या प्रख्यात रतन सिंह की जो पत्नी थी पद्मिनी, उसको प्राप्त करना चाहता था। नेक्स्ट पॉइंट, पद्मिनी राणा रतन सिंह की पत्नी थी। ध्यान में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पर भी मैं वीडियो एक बनाऊंगा तो आप उसको सुन लीजिएगा, ठीक है ना। इस पर मूवी बन चुकी है। देखते हैं अलाउद्दीन खिलजी के मेवाड़ की राजधानी चित्तौड़ पर आक्रमण के दौरान राणा रतन सिंह की मृत्यु हो जाने के कारण रानी पद्मिनी ने जौहर कर लिया था और इसी युद्ध में राणा रतन सिंह की आ, के दो सैनिक थे, गोरा और बादल, बेचारे मारे गए। जौहर क्या था? जौहर ये राजपूतों में अपनाया जाता था। आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक अग्निकुंड बनाया जाता था और जो पुरुष युद्ध करने जाते थे वह केसरिया वस्त्र धारण कर जाते थे और उनकी जो पत्नी थी, अगर युद्ध में उनके पति अगर मारे जाते थे तो उनकी पत्नी क्या कर लेती थी, वह जौहर कर लेती थी, यानी अपने स्वाभिमान, अपनी इज्जत की रक्षा करने के लिए वह अग्निकुंड में कूदकर जान दे देती थी। और जब वह जौहर करती थी तो बहुत सारे ढोल नगाड़े भी बजाए जाते थे, ध्यान में रखिएगा, क्योंकि उनकी करुणा के बाद दूसरे को सुनाई नहीं दे। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में हम लोग ये पॉइंट समझ में आ गया। नेक्स्ट इस पर देखते हैं पद्मिनी की कहानी पर अमीर खुसरो जो थे उन्होंने इस बात की चर्चा नहीं की गई है। यह बात पता कहाँ चलती है तो पद्मिनी की कहानी का आधार 1540 ईस्वी में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित काव्य एक पुस्तक है पद्मावत, यानी पद्मावत जो मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखी गई है और यह शेरशाह सूरी के शासनकाल में लिखी गई, उसी से यह घटना का चित्रांकन या इस घटना के बारे में जानकारी हम लोग को प्राप्त होती है। नेक्स्ट पॉइंट है, मलिक काफूर एक हिंदू हिजरा था, उसे अलाउद्दीन ने एक हजार दिनार में खरीदा था, इसलिए उसे हजार दिनारी कहा गया। यानी मलिक काफूर एक हिंदू हिजरा था और एक हजार दिनार में खरीदा था, इसलिए हजार दिनारी के नाम से भी मलिक काफूर को जाना जाता है। जामियत खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा, सीरी का किला, हजार खंबा महल का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया। अलाई दरवाजा आपको दिल्ली में है, कुतुब मीनार के आहिते में है, यानी कुतुब मीनार के बगल में। इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है, ध्यान में रखिएगा।
अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी, अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त परवाना नवीस नामक अधिकारी वस्तुओं की परमिट जारी करता था। सहनाए मंडी क्या था? तो यहाँ खाद्यान्नों की बिक्री हेतु लाया जाता था। सराय अदल, यहाँ वस्त्र, शक्कर, जड़ी बूटी, मेवा, दीपक का तेल एवं अन्य निर्मित वस्तुएँ बिकने के लिए आती थी। यानी सराय अदल क्या थी, सहनाए मंडी क्या थी, ध्यान में रखिएगा। अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी अगर हमको प्राप्त करनी है तो बर्नी के द्वारा एक पुस्तक लिखी गई है तारीख फिरोज शाही, उसके उसमें आपको सारी जानकारी प्राप्त हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट, मूल्य नियंत्रण को सफल बनाने के लिए मुहतसिब एवं नाजीर की महत्वपूर्ण भूमिका थी। यानी जो मूल्य नियंत्रण प्रणाली वह लागू किया था उसको सफल बनाने के लिए उसने दो महत्वपूर्ण पदाधिकारी की नियुक्ति की थी, मुहतसिब एवं नाजीर। राजस्व सुधारों के अंतर्गत अलाउद्दीन ने सर्वप्रथम मिल्क, इनाम, वक्फ के अंतर्गत जो भी भूमि दी गई थी सारे भूमि को वापस ले लिया और खालसा भूमि में बदल दिया। और खालसा भूमि जो थी वह केंद्र के नियंत्रण भूमि थी। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लगाए जाने वाले दो नवीन कर, अलाउद्दीन खिलजी दो नया कर लगाए, एक चराई कर, दूसरा गढ़ी कर। चराई कर था मतलब जब आप पशुओं को चराते तो चराई कर देना पड़ेगा और जो घर था उस पर भी टैक्स लगेगा, वो आपको टैक्स देना पड़ेगा। नेक्स्ट पॉइंट, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में बारह से 1306 ईस्वी में छह मंगोल आक्रमण हुए। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु 1316 ईस्वी में हो गई और इनकी मृत्यु के बाद क्या होता है देखते हैं। अलाउद्दीन दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने धर्म पर राज का नियंत्रण स्थापित किया। ध्यान रखिएगा, इसने धर्म पर राज का नियंत्रण स्थापित किया, यानी अलाउद्दीन ने खलीफा की सत्ता को मान्यता दी लेकिन प्रशासन में उनके हस्तक्षेप को स्वीकार नहीं किया। ध्यान रखिएगा। और उसने इस्लाम, उलेमा, खलीफा किसी का सहारा नहीं लिया एवं निरंकुश राजतंत्र में विश्वास करता था। ध्यान रखिएगा। और बलबन जो था, इससे पहले हम लोग बलबन के बारे में डिस्कशन कर चुके थे, तो बलबन की जातीय उच्चतावादी नीति को त्याग दिया और योग्यता के आधार पर पदों का वितरण किया। मतलब जो लोग जिस पद के योग्य हैं वो उसको पोस्ट देता था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी सुल्तान बना। कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी का पीरियड 1316 से 1320 था। इसने स्वयं को खलीफा घोषित कर लिया। देखिए खलीफा क्या था, एक वैधानिक पद था और बगदाद में खलीफा होते थे, यानी पैगंबर मोहम्मद साहब के जो उत्तराधिकारी हुए खलीफा कहलाए। और खलीफा सभी को सुल्तान की मान्यता देता था, मतलब जो लोग यहाँ पर आते थे वह खलीफा से वैधानिक स्वीकृति लेते थे। तो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी ने स्वयं को खलीफा घोषित कर लिया और ऐसा करने वाला सल्तनत का पहला सुल्तान था, ध्यान में रखिएगा। इसकी मृत्यु के बाद नासिरुद्दीन खुसरो शाह शासक बना और नासिरुद्दीन खुसरो शाह वह प्रथम भारतीय मुसलमान था जो दिल्ली का शासक बना। तो इस वीडियो में बहुत सारा आज हम लोग पॉइंट देखे हैं। धन्यवाद।